किसान आंदोलन के शहीदों को अमर रहे। किसान शहीद, किसान आंदोलन के शहीदों अमर रहे। किसान आंदोलन के शहीदों ले लो लाल सलाम। अडानी से यारी किसानों से गद्दारी नहीं चलेगी।
नमस्कार। KrishiKanoon को लेकर पूरे देश भर में किसान सड़कों पर है। कम से कम 50-60 दिनों से किसान दिल्ली बॉर्डर पर डटे हुए हैं। दूसरी ओर पूरे देश भर में अन्य विभिन्न पार्टियों द्वारा, विपक्षी पार्टियां हैं, उनके द्वारा किसान आंदोलन किए जा रहे हैं। jharkhand में भी इस वक्त राजभवन के सामने माले की ओर प्रदर्शन किया जा रहा है। हजारों की संख्या में लोग बैठे हैं। साथ ही इसी मसले पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए विनोद सिंह हैं, जो कि बगोदर से माले के विधायक भी हैं। सर, स्वागत है आपका। एक तो किसान कानून को लेकर जिस तरह से चीज़ें चल रही हैं वो एक तो एक तरफ है, सरकार अडिग है और अड़ी हुई है कि किसी भी स्थिति में हम वापस नहीं करेंगे किसान कानून को। ऐसे में रास्ता क्या निकलता है हमारे पास?
देखिए, राज्यसभा में जिस तरीके से ये बिल पास हुआ उसके बाद से तो पूरी सच्चाई किसानों के सामने आ गई है कि जिस तरीके से तमाम परंपराओं को ताक में रख करके हुआ कि ये सरकार कारपोरेट हितों के प्रति, अंबानी अडानी के हितों के प्रति कितनी दृढ़ है। और पंजाब हरियाणा के किसानों ने जरूर शुरुआत की है, पिछले 50 दिनों से ज़्यादा वो घेरा डालो डेरा डालो है, लेकिन अब ये हकीकत, ये पर्दाफाश होने के बाद छोटे-छोटे राज्यों में भी, छोटे-छोटे जगहों में भी विरोध के स्वर उठ रहे हैं। और पिछले दिनों चाहे बिहार की सड़कें हों, चाहे कलकत्ता की सड़कें हों, या उड़ीसा से किसानों का मार्च निकला हो, या आज जिस राजभवन में आप हैं, आप खुद गवाह रहे हैं कि पिछले दो महीनों में दर्जनों बार यहाँ प्रदर्शन हो चुके हैं, खुद वाम दलों का भी, अन्य दलों का भी। और इसका श्रेय तो किसानों को ही जाता है किसी भी पार्टियों से कि किसानों ने इस खतरे को पहचाना है, वो खड़े हुए हैं। और आज भी जब यहाँ राजभवन में धरना हो रहा है, जमशेदपुर में भी मार्च निकली है, सोलह तारीख को महेंद्र सिंह के शहादत दिवस पर हजारों लोगों ने जो है वो मानव श्रृंखला लगाई है। तो सरकार तो ढीठता के साथ खड़ी है।
लेकिन, लेकिन एक जो चीज़ आ रही है, इसके बावजूद असर नहीं पड़ रहा, तो लग रहा है कि इन चीज़ों का कोई फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि साठ किसान की मृत्यु के बाद भी सरकार के अभी तक कोई सॉफ्ट कॉर्नर देखने को नहीं मिला।
नहीं, बिल्कुल सरकार तो, लेकिन पहली बार है किसानों ने किया और सरकार को तो मानना पड़ेगा। और सरकार तो पचास से ज़्यादा किसानों ने अपनी जो है जान गंवा चुके हैं और किसानों को इसी को लेकर के है। और इसलिए किसानों ने ठान लिया है कि जब तक जो है इस काले कानूनों को जो है वो रद्द नहीं करेंगे, वो वापस नहीं लेंगे, तब तक किसान जो हटने वाले नहीं हैं।
jharkhand की थोड़ा हम बात करते हैं। jharkhand में भी हाल में खबर आई है कि जो, जो क्रय केंद्र है, धान क्रय केंद्र, वो वहाँ पे खरीद नहीं हो पा रही है। और अ, ऐसा लगता है कि jharkhand में KrishiKanoon के आने के पहले भी किसानों की स्थिति ठीक नहीं है।
कि jharkhand में कोऑपरेटिव के जब ये थे, ज़रूर उसमें कमियां हैं, परेशानियां हैं। पिछले दिनों रघुवर दास के समय जो है लोगों को धान का पैसा भी नहीं मिला था, लेकिन जब एक मिनिमम गारंटी है तब किसानों को इतनी परेशानी हो रही है। और यदि यह गारंटी भी हट जाए तो किसानों के साथ और भी लूट होगी। इसलिए हमने पिछले दिनों हेमंत सरकार से भी कहा कि आप किसान कानूनों के विरोध में हैं तो वो तो करें, लेकिन यहाँ इस बात की गारंटी हो। अभी तो आधा पैसा वो दे रहे हैं किसानों को, लेकिन बाकी जो आधा पैसा है वो अभी तत्काल किसानों को भुगतान हो, वो लोगों को भटकना ना पड़े, तभी आप किसानों का जो आंदोलन है उसके साथ ज़्यादा मजबूती के साथ खड़े हो सकते हैं।
सर, एक तो किसान जो हैं सड़क पर हैं, वो तो एक तरफ है, राजनीतिक पार्टियां विरोध कर रही हैं वो भी एक तरफ है, लेकिन सरकार जो है पीछे हटने का नाम नहीं ले रही है। दूसरी तरफ jharkhand में किसानों की स्थिति ठीक नहीं है और KrishiKanoon के पहले भी ठीक नहीं थी, आने कानून आने से पहले। आप ये मानते हैं कि पहले भी स्थिति ठीक नहीं थी, तो इसमें सिर्फ KrishiKanoon को जिम्मेवार माना जाए या आपको लगता है कि कुछ बाकी एजुकेशन का भी दिक्कत है?
केंद्र सरकार को पीछे हटना पड़ेगा और पीछे हटने के संकेत जो है वो साफ साफ दिख रहे हैं। कल जो वार्ता हुई है उस वार्ता में सरकार कह रही है कि डेढ़ साल के लिए हम KrishiKanoon को सस्पेंड करेंगे, निलंबित करेंगे या उसे लागू नहीं करेंगे। पूरे देश का किसान आंदोलन जो है इसका गवाह है कि जब जब किसान जागा है, जब जब भी आंदोलन के लिए सड़कों पर वो सामने आया है, वो पूरा पगड़ी संभाल जट्टा से लेकर के jharkhand में वीर बुधु भगत से लेकर के नक्सलबाड़ी मूवमेंट से लेकर के तमाम आंदोलन का इतिहास है कि सरकार को पीछे हटना पड़ा है और किसान हमेशा जीते हैं। इस बार किसानों की जीत होगी। जहां एक तरह से दिग्भ्रमित करने का काम किया जा रहा है कि राजनीतिक दल आंदोलन में है, किसान नहीं है, जबकि हम लोग देखते हैं कि ये जो लोग आपको दिख रहे हैं कैमरे में वो सारे के सारे किसान परिवार से हैं, सारे लोग खेतों में काम करते हैं, खलिहानों में काम करते हैं। इसीलिए सिर्फ राजनीतिक दलों का मसला नहीं है, ये विरोध किसानों का है। और शीत के लहरी में साठ-साठ किसानों ने अपनी जान गंवाई है। तो ये किसान आंदोलन एक पूरे देश के अंदर में उफान पर है। और jharkhand की जहाँ तक बात है तो jharkhand में वैसे कृषि लायक ज़मीन जो है वो बहुत कम है, किसानों की हालात काफ़ी यहाँ और भी बद से बदतर है। तो यहाँ पे जो सरकार की जो पॉलिसी रही है कृषि पर, कभी भी सरकार ने कोई पॉलिसी नहीं बनाया। वो सिर्फ जो है यहाँ कैसे कंस्ट्रक्शन खड़ा होगा, कैसे बिल्डिंगें बनेगी, कैसे सड़कें बनेगी, इस बात की ख्याल है कि कैसे सरकार को मोटी कमाई और कमीशन मिलेगी। ये अगर विकास की बात करते हैं तो देश का बहुसंख्यक आबादी जो है किसानों से उनकी रोजगार की गारंटी होती है, तो कृषि पर ध्यान देना चाहिए था। ये सरकार किसानों के सवाल पे, कृषि के सवाल पे कभी भी सजग नहीं है और इस बार का आंदोलन अपने मुकाम तक जाएगी, किसान जीतेंगे और सरकार को पीछे हटना ही पड़ेगा।
Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.